Education is enlightenment. People get to judge when they're not very much aware of something. And that's why we have centers across six universities.
Saudi अरब की राजकुमारी हिंदू धर्म की पढ़ाई क्यों कर रही हैं? मुस्लिम महिलाएं बुर्का क्यों जला रही हैं? आखिर क्यों सऊदी अरब में फॉलो किए जाते हैं ऐसे कट्टर रूल्स? क्यों परेशान हैं महिलाएं? आखिर क्यों महिलाएं सऊदी छोड़कर भाग रही हैं, यहां तक कि अपने धर्म को भी छोड़ रही हैं? क्या कहती है सऊदी अरब की राजकुमारी? अमीरा अपने एनजीओ को किस मकसद से चला रही है? क्या वो भी हिंदू धर्म को पसंद करती है? पर क्यों? आइए जानते हैं।
वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो।
दोस्तों, आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, आपको अलग-अलग धर्म के मानने वाले लोग मिल ही जाते हैं। धर्म की जब भी बात आती है तो उसमें हिंदू और मुस्लिम धर्म सबसे ज्यादा पॉपुलर धर्म हैं। भले ही इन दोनों धर्मों में अक्सर तनातनी देखी जाती है, लेकिन दोनों ही धर्म की अलग-अलग मान्यताएं और रूल्स होते हैं। वेल, यहाँ रूल्स की बात आई है तो हिंदू धर्म एक ऐसा धर्म है जहाँ पुरुष हो या महिला, दोनों को एक ही समान देखा जाता है। सबको अपनी तरह से अपनी लाइफ जीने का अधिकार है। लेकिन बात करें मुस्लिम धर्म की तो इस धर्म में कई तरह के रूल्स हमें देखने को मिलते हैं जो वर्षों से लोग फॉलो करते चले आ रहे हैं। लेकिन सऊदी अरब में रहने वाले मुस्लिम समाज के लोग अब इन नियमों से ऊब चुके हैं, खासतौर पर महिलाएं। मुस्लिम समाज की महिलाएं अपने धर्म से इतना ऊब चुकी हैं कि अब सऊदी अरब में महिलाओं ने हिंदू धर्म को फॉलो करना शुरू कर दिया है। खैर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप जरा इस वीडियो को गौर से देखिए और सुनिए भी।
जो सारी जिंदगी औरत की इज्जत के साथ खेल के और तीन बार बोल के उसको छोड़ देगा बीच चौराहे पे दूसरे आदमियों के लिए, और नहीं तो हम सारी मुसलमान औरतें आदमी हिंदुओं के पास चले जाएंगे।
इस वीडियो को देखकर आप समझ सकते हैं कि मुस्लिम महिलाएं कितनी परेशानी में हैं और उनके कहने के अनुसार वो भी हिंदू धर्म के रीति रिवाजों और हिंदू लोगों को बेहतर बता रही हैं। यही नहीं दोस्तों, सऊदी अरब में महिलाओं पर लगने वाले रूल्स से महिलाएं इतनी परेशान हो चुकी हैं कि वो तो सऊदी को छोड़कर यहाँ तक कि अपने धर्म को छोड़कर भाग रही हैं। महिलाओं के भागने की वजह है उन पर लगने वाली बंदिश। जी हाँ, आपको बता दें उनके ऊपर कई तरह की पाबंदियां लगाई जाती हैं, जैसे कि वहां की महिलाएं गाड़ियां नहीं चला सकती, देश से बाहर जाने के लिए, अच्छे स्कूल में पढ़ने के लिए पति, पिता या भाई की इजाजत लेना मैंडेटरी है। ये तो कुछ नहीं, वो अपनी फोटो नहीं क्लिक करवा सकती। अगर फोटो क्लिक ही करवानी है तो बुर्के में कवर होकर कराओ। उनका पूरा शरीर कपड़ों से ढका होना चाहिए, सिर्फ उनकी आंखें दिखाई देनी चाहिए। इस तरह के कई सारे रूल्स, कई सारी पाबंदियां हैं जिनसे सऊदी की महिलाओं का जीना हराम हो गया है। सऊदी के रूल्स कितने कड़े हैं इसका अंदाजा तो आप इस बात से ही लगा सकते हैं कि एक बार सऊदी की राजकुमारी अमीरा ने बिना हिजाब पहने सोशल मीडिया पर अपनी एक पिक्चर पोस्ट की थी। इसी वजह से उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। खैर, हम सब जानते हैं सऊदी अरब एक Islamic देश है जहां का कानून भी Islamic ही है और यहां वर्षों से Islamic के अकॉर्डिंग ही लोगों को जीना पड़ता है। वैसे इतने समय से सऊदी अरब में ऐसी कोई खबर सामने नहीं आई, लेकिन अब एक खबर की वजह से पूरा सऊदी अरब सुर्खियों में बना हुआ है। असल में सुर्खियों की वजह है सऊदी अरब की राजकुमारी अमरीह अल तबील, क्योंकि उन्होंने गैर मुस्लिमों के लिए जो बातें कही हैं वो तो वाकई में हिला देने वाली हैं। खैर, इन बातों को जानने से पहले आइए हम अमीरा के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी ले लेते हैं। अमीरा का जन्म रियाद, सऊदी अरब के एक शाही परिवार में हुआ था। आज के समय में ये फैशन आइकॉन के नाम से जानी जाती हैं। खूबसूरती में अपार और फैशन में सबसे आगे अमीरा अपनी लाइफ अपने हिसाब से जीती हैं। साथ में ये एक समाज सेवी के रूप में भी जानी जाती हैं। वैसे इनका परिवार खुद एक शाही परिवार है, लेकिन उनके माता पिता का शासन से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं था। जब अमीरा 18 साल की ही थी तब इनकी मुलाकात उनसे 28 साल बड़े एक व्यक्ति से हुई जो कोई और नहीं बल्कि प्रिंस अल वलीद बिन तलाल थे। वलीद अमीरा से 28 साल बड़े थे, लेकिन फिर भी अमीरा ने उनसे शादी कर ली, जिसके बाद ऑफिशियल तौर पर अमीरा राजकुमारी बन गई थी। कुछ सालों तक इनका रिश्ता ठीक ठाक चला, लेकिन साल 2013 आते आते दोनों ही इस रिश्ते से ऊब गए, जिसके बाद दोनों ने अपनी अपनी सहमति से एक दूसरे को तलाक दे दिया। इसके बाद में अमीरा की मुलाकात खलीफा बिन बुट्टी अल मुहरी से हुई, जो एक बड़े बिजनेसमैन हैं। अमीरा ने उनसे शादी कर ली थी। वैसे आपको बता दें, अमीरा ने अपनी पढ़ाई लिखाई से कोई समझौता नहीं किया। उन्होंने अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ न्यू हेवन से पढ़ाई की है। साथ ही उन्होंने ब्रिटेन के किंग्स कॉलेज लंदन में भी पढ़ाई की है और आज के समय वो सऊदी में अपने कई तरह के एनजीओ भी चला रही हैं। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर सऊदी अरब की अमीरा ने हिंदू धर्म के लिए ऐसा क्या बोल दिया जिससे हर कोई हैरान है। मीडिया को एक इंटरव्यू देने के बाद उनसे कई सवाल पूछे गए, जिनमें से उनसे ये भी पूछा गया था कि आप इस्लाम को लेकर जागरूकता फैलाने का काम कर रही हैं क्या? आपके द्वारा चलने वाले एनजीओ से आपका क्या मोटिव है? इसके जवाब में अमीरा ने कुछ ऐसा कहा जो वाकई में सुनने लायक है। उन्होंने कहा, मैं एनजीओ के द्वारा शिक्षा बांटना चाहती हूँ क्योंकि शिक्षा से हमें ज्ञान मिलता है। इसके अलावा उनका कहना था कि उन्होंने कॉम्पिटिटिव रिलीजन की स्टडी की है, जिसमें उन्होंने हिंदू और ईसाई धर्म की जानकारी ली है और इस स्टडी ने वाकई में मेरी आंखें खोल दी हैं। उनका कहना है कि इन धर्मों के लिए मेरे मन में काफी सम्मान है और यही मैं अपने सेंटर्स में बताया करती हूँ। उनका कहना है कि वो चाहती हैं कि दुनिया पुराने रूल्स और रूढ़िवादी सोच को छोड़कर ह्यूमैनिटेरियन बने, यानी यहाँ धर्म के नाम पर कोई लड़ाइयाँ नहीं हों। इस तरह की जागरूकता अमीरा लाना चाहती हैं अपने एनजीओ के द्वारा और उनके एनजीओ का एक मकसद ये भी है कि वो महिलाओं को फ्रीडम की लाइफ जीने का अधिकार देना चाहती हैं सऊदी के रूल्स से। आप समझ ही सकते हैं कि उन्हें किसी भी तरह का फ्रीडम नहीं दिया जाता। वैसे आपको बता दें, अमीरा जैसी कई महिलाओं के इस तरह कदम उठाने की वजह से ही सऊदी अरब में कई तरह के चेंजेस देखे गए हैं। आप इन्हें देखिए, ये हैं प्रवीणा पूजा उपाध्याय, जो कभी मुस्लिम हुआ करती थी, लेकिन इन्होंने हिंदू धर्म को फॉलो करना शुरू कर दिया है। उनका कहना है कि ये धर्म महिलाओं को कोई दर्जा नहीं देता। एक अलग ही तरह की विचारधारा वर्षों से इस धर्म में चली आ रही है। यहाँ के नियम केवल मर्दों की खुशियों के लिए ही बनाए गए हैं। इस्लाम में ये नियम फॉलो किया जाता है कि एक आदमी छह औरतें रख सकता है। यही नहीं, आदमियों के पास ये अधिकार भी है कि वो अगले ही दिन उन्हें छोड़ भी सकता है। इस्लाम के अनुसार मरने पर आदमियों को ही बहत्तर हूरें मिलती हैं। इस तरह की कई सारी मान्यताएं और रूल्स फॉलो किए जाते हैं इस्लाम में। प्रवीणा का कहना है कि ये धर्म कट्टरपंथी और औरतों के लिए क्रूर अत्याचार जैसा है।
इसलिए वो कहती हैं कि मैं इसे छोड़कर सुकून से जी रही हूँ। इस्लाम में मर्द लोग अपनी मर्जी से जब तक चाहें तब तक अपनी शादी औरत के साथ रख सकते हैं और अपनी ही मर्जी से तीन बार तलाक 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 कहकर छोड़ भी सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, कितनी अजीब बात है कि बीच चौराहे पर दूसरे आदमियों के लिए उनका हलाला भी करवाया जाता है। आप ही सोचिए दोस्तों, ये किस तरह की जिंदगी है और ये किस तरह के रूल्स फॉलो किए जा रहे हैं। क्या महिलाओं को इतना भी अधिकार नहीं है कि वो अपनी मर्जी से कुछ कर सकें? यही वजह है कि दोस्तों आज कई महिलाओं ने सऊदी अरब को छोड़कर भागना शुरू कर दिया है। जैसे 24 साल की अलवा को देख लीजिए, जो अपनी 19 साल की बहन के साथ सऊदी अरब से जर्मनी भाग गई थी और अब ये कनाडा में रह रही है। उनका कहना है कि भले ही यहाँ हमें स्ट्रगल करना पड़ रहा है, लेकिन ये सऊदी से तो ठीक ही है, यहाँ कम से कम मैं आजाद तो हूँ। ये पहला केस नहीं है दोस्तों। इसके अलावा 18 साल की राहत मोहम्मद ने भी अपने धर्म को छोड़ दिया है। वो नास्तिक बन चुकी हैं और बचने के लिए वो कनाडा भाग गई हैं। सऊदी की राजकुमारी कहती हैं कि मैंने पढ़ा है हिंदू धर्म में महिलाओं को देवी कहा जाता है, यानी पूरी दुनिया को पुरातन या सनातन सभ्यताओं से कुछ सीखना चाहिए। अमीरा कहती हैं कि इसीलिए भारतीय संस्कृति का मेरे ऊपर बहुत प्रभाव पड़ा है। इसलिए आज अमीरा महिलाओं के अधिकार के लिए फाउंडेशन चला रही हैं, जिनसे वो देश में लोगों तक हेल्प पहुंचाने के लिए कई प्रोजेक्ट पर काम भी कर रही हैं। सो दोस्तों, आज की वीडियो देखकर आपको क्या लगता है, क्या सऊदी में फॉलो किए जाने वाले रूल्स सही हैं? आज के समय में महिलाओं को पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने की फुल आजादी है, लेकिन यहाँ ऐसा क्यों? अपनी राय कमेंट में बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।